हेलो दोस्तों आप सभी का accurate learning में स्वागत और मैं उमादे साही लक्षमनी financial services से आज हम इस session में आपके सामने ले आ रहे है Senator Elizabeth Warren popularized budget role जो के 50, 30 and 20% में विभाजित किया गया है जो basically based on needs, wants and saving के उपर तो इसे हम और अच्छी तरह से जानेंगे तो आईए इसे आसानी से समझने की कोशिश करेंगे So Senator Elizabeth Warren ने अपनी पुस्तक All Your Worth, The Ultimate Lifetime Money Plan इसमें budget rule बहुत अच्छी तरह से समझाया है यहाँ पर उन्होंने income allocation Smart income allocation यह कैसा होना चाहिए इसके उपर उन्होंने यहाँ पर कुछ key takeaways दिये है तो यहाँ पर हम लोग आज जानेंगे की income का जो income जो हमारा जो tax जो निकाल के after tax जो निकाल के जो हमारे हाथ में disposable जो income रहता है उसका allocation कैसा होना चाहिए तो income allocation यह बहुत ही important चीज है और इसको सभी को जानना बहुत ही जरूरी है यहाँ पर जबी income आता है तो हम लोग इसे spend करना शुरू कर देते है यदि आप इसको बहुत ही strategically और आप समझ के सोच समझ के अगर इसका allocation और इसके expenses अगर आप divide करोगे तो आपको आपके financial लक्ष को जरूरत से जादा अच्छी तरह से और जल्दी आप उसको पा सकते हो तो यहाँ पर उन्होंने बताया है कि जो 50% जो आपका income का जो portion है वो आपके जरूरतों पर जाना चाहिए तो यहाँ पर उन्होंने बताया कि यह जरूरतों की चीज जो नीर्ज यह हमारे living expenses होते हैं तो living expenses मतलब जो essential जो चीज़े हैं जो हमारे रोज मरा जिंदगी के लिए हमें बहुत ही आवश्यक होती है तो वो चीज़े हैं हमारी groceries, हमारे payments, हमारे rent, हमारे mortgages हैं हमारे जो सभी चीज़े जो हमें essential चीज़ों में लगती हैं उसी के उपर हम लोग यहाँ पर खर्चे करते हैं तो आप देख सकते हो कि यहाँ पर हम लोग उने maximum 50% जो हमारे needs के उपर हम लोग खर्च कर रहे हैं तो यह ज़्यादा तर हम लोग बहुत avoid नहीं कर सकते हैं यहाँ पर आपके जो lifestyle expenses हैं वो हम लोग थोड़ा सोच समझ के यहाँ पर उसको देख सकते हैं कि हमारी जो income है उससे कई ज़्यादा तो हम लोग यहाँ पर expense नहीं कर रहे हैं तो आपको यह बहुत manually देखना चाहिए कि आप जिस घर का घर खरीद रहे हो उसके जो उसका rent तो बहुत कुछ ज़्यादा नहीं है या EMI उसका बहुत ज़्यादा जा रहा है अपने income के proportionate तो यहाँ पर यह अगर आप capping कर देते हैं तो आपको पता चलते जाता है It is an eye-opening exercise कि आपके खर्चे यह किस चीज़ पर जादा जा रहे है और किस चीज़ पर कम जा रहे है अगर आपको लग रहा है कि यह खर्चे यह needs पर अच्छी तरह से नहीं हो रहे है तो आप इसको eliminate भी कर सकते हो तो जो second category का allocation है वो है wants पे और वो जाता है 30% हमारे wants में तो यह wants हम सभी जानते है कि wants यह जो चाहत है जो हमारा entertainment है dining out है हमारी जो hobbies है और जो भी हम लोग जो extra non essential चीज़े इनके उपर जब हमारे खर्चे होते हैं यह सभी खर्चे हमारे चाहतों पे आते हैं जो wants पे आते हैं तो इस दोरान जो lockdown चल रहा है जो pandemic है यहाँ पे हम लोगों ने इस चीज़ को बहुत ही अच्छे तरह से control करना सीख लिया है और हम लोगों ने यह जो bifurcation है जो essential चीज़े और non essential चीज़े यह भी यह दोरान हम लोगों को बहुत अच्छे तरह से समझ वे आ गई है और यह जो income का 20% जो portion है यह 20% portion यह savings की उपर दिया गया है जो savings जो चीज़े है जो आपकी जो contingency और emergency fund create करने के लिए आपके saving account और bank account में जो पैसे होते है उसमें या आप जो investment कर रहे हैं जो mutual fund में हैं stocks में हैं insurance में हैं यह 20% में यहाँ पे यह income का allocation किया जाता है यह है हमारा budget rule और income allocation यहाँ पे मैं एक बात कहना चाहती हूँ कि जैसे हमारी पाचो उंगलिया यह same नहीं होती है वैसे ही लोगों का needs और wants और यह saving pattern यह एक जैसा नहीं हो सकता है कई families में जो income earning जो member है उसके उपर बहुत जारा dependent भी हो सकते हैं या कई लोगों के families में उनके पास बहुत जादा लोग income generate करने वाले हो सकते हैं और उनके उपर dependent नहीं हो सकते हैं तो यह जो allocation है यह आपको बहुत सोच समझ के आपको इसका ध्यान रखना चाहिए यहाँ पर और एक simple चीज है जो हम लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि हम लोग minimum 50-30% इसको capping कर सकते हैं जो living expenses पर ही होगा और जो 30% है वो हम लोग कह सकते हैं कि यह 30% है यह debts मतलब आप अगर कोई loan ले रहे हो mortgage कर रहे हो इसको आप अपने total income या total आपका जो net worth है उसमें आप इसको 30% के capping में रख सकते हो तो यहाँ पर जो remaining allocation जो है यहाँ पर investment और saving में चला जाता है तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि जैसे हमारा age यह increase हो रहा है तो आपको आपके income allocation का जो चाहतों का जो column है जो debts पर जाता जाता है उसको आपको 40 या 45 age के बाद आपको debts यह कम करने चाहिए या आपको इसको completely eliminate करना चाहिए तो हमने आज इस session में देखा कि जो income allocation जो smart income allocation है जो financial thumb rule के हिसाब से जो है वो है 50, 30 and 20 तो हमें अगर आपके financial goals को अच्छी तरह से पाना है रीच करना है तो आपको यह जो financial golden rules है 50, 30, 20 और आपके need based के analysis के हिसाब से आपको इसको एक exact cap in देनी चाहिए अगर आपको यह session अच्छा लगा तो please like, share and subscribe और हाँ bell बजाना नहीं बुलना Thank you